Hello guys, so welcome back to the YouTube channel of TEAMS4WIN. So I hope आप सब काफ़ी अच्छे होंगे, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। सो, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hero ISL का जो आज का मैच होने वाला है athlete sorry Mohun Bagan FC versus Hyderabad FC के बीच में। सो, काफ़ी जल्दी मैं वीडियो डाल रहा हूँ, उसका रीज़न यही है ताकि आप आराम से देख सकें, क्योंकि काफ़ी अच्छा जो आपके लिए मैच हो सकता है ये स्मॉल लीग वगैरह और ग्रैंड लीग के लिए भी। और वीडियो को आखिर तक देखना, क्योंकि जो सभी प्लेयर्स हैं स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग के लिए कौन आपके पास मेन हो सकते हैं, वो सब कुछ मैं आपको वीडियो में डिस्कस करूंगा। सो बिल्कुल आखिर तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और जो ग्रैंड लीग टीम्स आएंगी वो आएंगी हमारे Telegram Channel पर, जो मैं हमेशा से डालता हूँ, तो जाके Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी लिंक से ज्वाइन नहीं कर पाते तो आपको आना है telegram में, यहाँ पर आकर आपको जो है TEAMS4WIN सर्च करना है और आप जो Telegram Channel पर पहुँच जाएंगे। सबसे ऊपर आपको जो है चैनल मिलेगा। बीबीएल का वीडियो में हमने डाला हुआ है चैनल पर, सो वो भी जाके फटाफट से देख लेना, पूरा एनालिसिस वगैरह सब कुछ आपको मिल जाएगा। बाकी सिर्फ फुटबॉल की ही नहीं, क्रिकेट वगैरह की भी सभी जो टीम्स है वो हम पोस्ट कर देते हैं। बाकी सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए, कोई प्राइम वगैरह का चक्कर नहीं है, सो फटाफट जाके ज्वाइन कर लेना। बाकी अभी चलते हैं अपने प्रीव्यू के ऊपर। मैच है मोहन बागान वर्सेस हैदराबाद एफसी के बीच में, काफ़ी अच्छा मैच आपके लिए हो सकता है ये। सेवन थर्टी इस मैच की हेडलाइन होने वाली है। बाकी TEAMS4WIN मैंने इधर भी लिखा हुआ है, ये भी देख के आप आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। और वेन्यू शायद मैंने गलत लिख दिया, इग्नोर करना इसको। बाकी गिव अवे विनर कल कोई था नहीं, किसी का भी करेक्ट आंसर था नहीं। टोटल जो पासेस थे वो थे सबसे ज़्यादा सिक्सटी नाइन पासेस थे स्टीफन ईज के, और वो किसी ने भी करेक्ट आंसर दिया नहीं था क्योंकि गोल हुआ नहीं था। तो मैंने सोचा कि सिर्फ पासेस के ऊपर देख लेता हूँ कोई से का आंसर सही हो, बट किसी का नहीं था। टेबल स्टैंडिंग्स की बात करें, एटलेटिको डी मोहन बागान की जो है थर्ड पर है, चार मैचेस में तीन इन्होंने विन किए, एक ही हार है, काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहा है, पाँच गोल कर चुके हैं अब तक चार मैचेस में। अगर बात करें वहीं पर हैदराबाद एफसी की तो वो है सेवन्थ पर, जिन्होंने अब तक तीन मैचेस खेले जिसमें सिर्फ एक विन कर पाए हैं, दो रहे हैं ड्रॉ इनके भी, और तीन मैचेस में दो गोल्स किए हैं और एक गोल जो इन्होंने कंसीड किया है। सो, काफ़ी एक डिफेंसिव अप्रोच के साथ ये भी खेल रहे हैं। बाकी प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन आप देखेंगे तो एटलेटिको मोहन बागान की तरफ से भट्टाचार्य वापस से गोलकीपिंग देख सकते हैं आपको, झिंगन, टेरी, कोटल और बोस इधर से वापस दिखेंगे डिफेंस में। इधर से मार्टिन्स, मैकुक, इनमाम, प्रवीण दास और एडो गार्सिया ये दिखेंगे आपको मिडफील्ड में, और इधर से रॉय कृष्णा ये दिख सकते हैं आपको वापस से सेंटर फॉरवर्ड में। आपको फॉर्मेशन में दिख सकती है कि फोर फोर ओ टू के भी या फिर फोर फाइव वन की, इन दोनों में खेल सकते हैं। एडो गार्सिया जो रॉय कृष्णा के साथ भी आगे खेल सकते हैं। अगर करंट सीजन स्कोरर्स की बात करें, चार कर चुके हैं अब तक रॉय कृष्णा और एक गोल और एक असिस्ट जो है कर चुके हैं अब तक मानवीर सिंह। बाकी रॉय कृष्णा के अगर आप ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करेंगे तो इक्कीस मैचेस में पंद्रह गोल और छः असिस्ट ये कर चुके हैं। बाकी गार्सिया सोलह मैचेस में छः गोल तीन असिस्ट इनके भी हो चुके हैं।
बाकी इधर से हैदराबाद एफसी की अगर प्रोबेबल लाइनअप हम देखते हैं तो उसमें आते हैं लक्ष्मी कत्तीमानी और इधर से आशीष राय, के सिंह ओडी ओनाई इंडिया, आशीष राय। डिफेंस में हितेश शर्मा, विक्टर नार्जारी और यासिर इधर से, ये आपको दिख सकते हैं। मिडफील्ड में कोलेको, एरिदिन ये दिखेंगे आपको सेंटर फॉरवर्ड में। आगे की तरफ करंट सीजन स्कोरर्स की बात करें तो अब तक जो दो गोल किए हैं एरिदिन ने किए, जिसमें से एक पेनल्टी और एक फील्ड गोल है। बाकी एरिदिन संताना का पिछला रिकॉर्ड देखेंगे लास्ट सीजन का तो उसमें चौदह मैचेस में नौ गोल और दो असिस्ट इन्होंने किए थे। सो काफ़ी अच्छे प्लेयर है, कैप्टन वाइस कैप्टन की पिक के लिए भी आज काफ़ी अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं रॉय कृष्णा और एरिदिन संताना। सेट पीस टैकर्स की बात करेंगे दोनों टीम्स की तरफ से तो रॉय कृष्णा जो इधर से पेनल्टी लेते हैं और गार्सिया जो इधर से फ्री किक्स और कॉर्नर्स लेते हैं। बाकी इधर से एरिदिन संताना पेनल्टी लेते हैं हैदराबाद एफसी की तरफ से और इधर से विक्टर फ्री किक्स और यासिर जो है कॉर्नर्स लेते हैं। सो सेट पीस के पैसे सेट पीस के प्लेयर जो होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। सो उनको अपनी स्मॉल लीग की टीम में मिस मत मत आ, मिस मत करना। और ग्रैंड लीग में तो कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करना, जैसे कि यासिर हो गए, विक्टर हो गए इनको। बाकी इधर से अगर मोहन बागान एफसी के रिसेंट फॉर्म की बात करें तो इस सीज़न ही इंट्रोड्यूस हुए, चार मैचेस उन्होंने खेले, जिसमें फर्स्ट मैच तीन इन्होंने विन किए, उसके बाद अभी ये पहला मैच हारे जमशेदपुर के अगेंस्ट। अदरवाइज उसके अलावा सभी जो तीनों मैच थे वो क्लीन शीट से जीते हैं। सो काफ़ी अच्छी टीम है, काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकती है आगे आने वाले मैचेस में भी। बाकी हैदराबाद एफसी की बात करें तो पिछले पाँच मैचेस में इनका रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। हालांकि तीन मैचेस ड्रॉ रहे हैं, जिसमें इंक्लूडिंग दो मैचेस लास्ट सीजन के थे, एक जो नॉर्थ ईस्ट के अगेंस्ट विन किया और एक जमशेदपुर के अगेंस्ट वन वन वाला ड्रॉ। अदरवाइज उसके अलावा इस सीज़न के मैचेस इनके हैं ये वाले, जिसमें इन्होंने पहला मैच विन किया था उड़ीसा फुटबॉल क्लब के अगेंस्ट वन नील से, उसके बाद ड्रॉ रहा, फिर उसके बाद एक और ड्रॉ खेला वन वन से। सो बाकी की प्लेयर्स की बात करूँ स्मॉल लीग में जिनको आप ड्रॉप नहीं करना चाहेंगे तो उसमें आते हैं कृष्णा, गार्सिया, मैकहुग और टीरी, जो आप उधर से स्मॉल लीग में ड्रॉप नहीं कर सकते मोहन बागान की तरफ से। बाकी इधर से एरिदन, यासिर, नाजारी और विक्टर, ये आपके लिए स्मॉल लीग में काफ़ी इंपॉर्टेंट बन के आते हैं। आठ प्लेयर आपको यहीं पर बता दिए, पर टीम में हम कौन कौन से ले पाते हैं वो मैं अभी आपको बताऊंगा जब हम टीम बनाएंगे। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए कृष्णा, अरिदिन संताना और गार्सिया, ये आपके लिए एक जो है डिफ़ॉल्ट कैप्टन वाइस कैप्टन हो सकते हैं। ये तीनों होने वाले हैं ज़्यादातर जो आपको देखने को मिल सकते हैं आज के अपोनेंट्स में, और आप भी यही बनाने की सोच रहे होंगे। सो यही मेरे भी कृष्ण कृष्णा, अरिदेन और गार्सिया। क्या अगर जीएल कैप्टन वाइस कैप्टन की पिक की बात करें तो कोलैको इधर से, आशीष राय ये भी है फ्री किक्स जो लेते हैं ये भी कभी कभी, बाकी नारजारी और यासिर, ये चार मेरे लिए आज ग्रैंड लीग की पिक होने वाले जिनको मैं कैप्टन वाइस कैप्टन यासिर को, नारजारी और कोलैको, इन तीनों को तो मैं ज़रूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करने वाला हूँ। हालांकि आशीष राय को मैं भी किसी टीम में वाइस कैप्टन रख दूँ, जो टीम में उधर से हैदराबाद एफसी की तरफ से वन नील या टू नील के फेवर में बनाऊंगा। सो उस टीम में मैं भी आशीष राय को कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकता हूँ, या फिर टीम में मैं किसी में भी लेके छोड़ दूंगा इनको। बाकी गिव अवे की बात करें तो आज का जो आपके लिए क्वेश्चन है उसमें है कि कौन सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल टैकल्स कर सकता है और सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पासिंग एक्यूरेसी किसकी रह सकती है जो मिनिमम दस पासेस कंप्लीट करेगा। क्योंकि कभी कभी प्लेयर्स एक पास करते हैं तो वो कंप्लीट है, उस हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी हो जाती है। सो वो नहीं, मिनिमम दस पासेस। सो उसका आप बता देना। आ, आपको जो हैशटैग यूज़ करना है हैशटैग TEAMS4WIN और hashtag ATKMB versus HFC. So आपको जवाब देना है। हंड्रेड रुपये प्राइज़ आपके लिए इसका जो है विनर को मिल जाएगा, और जो सबसे पहले आंसर देगा उसको मिलेगा, क्योंकि कई बार दो तीन जो लोग आ, हमारे भाई है सही आंसर दे देते हैं बट लेट देते हैं। सो फटाफट से आंसर देना, फटा जल्दी से जाके वीडियो को पूरा देख के। बाकी अभी आता है अपने Dream 11 की टीम के ऊपर, तो इधर से अरिंदम भट्टाचार्य को मैंने गोलकीपिंग में पिक किया हुआ है। कत्तीमानी आपके पास एक ऑप्शन बचता है अगर आप लेना चाहे तो। इधर से डिफेंडर में जो टीरी, झिंगन और इधर से कोटल को मैंने पिक किया हुआ है। आप एक ऑप्शन जो है इधर से कर सकते हैं आशीष राय की जगह पर, फिर आपको कत्तीमानी लेकर और सुभाषिश बोस को लेकर फिर आप चार डिफेंडर ले पाएंगे। ये आपके पास एक ऑप्शन है, कॉम्बिनेशन बनता है अगर आप करना चाहे तो। हालांकि मैं जो है गोलकीपर अरिंदम भट्टाचार्य के साथ ही जा रहा हूँ, और इधर से मेरे को आशीष राय काफ़ी अच्छे लग रहे प्लेयर, सो इसलिए उनको पिक कर रहा हूँ। बाकी इधर से आपके पास ऑप्शन है राय की जगह पर ओना इंडिया और इधर से आशीष मिश्रा को लेने के लिए। बाकी इधर से सुभाषिश बोस को लेने का तरीका मैंने आपको बता ही दिया। तीन डिफेंडर जो है मेरे इधर से और एक जो, इसलिए ये जो टीम है वन नील क्लीन शीट जा सकती है, सो इस वजह से बनाई हुई है। बाकी मिडफील्ड की बात करें, हाली चरण नार्जारी, मैखुग और इधर से विक्टर को पिक किया हुआ है। अगर जावी हर्नांडीज खेलते हैं तो फिर जावी हर्नांडीज को पिक करूंगा फिर मैं मैकुग की जगह पर। सो ये मेरे जो तीन मिडफील्डर हैं मैकुग, विक्टर और नार्जारी। ज़्यादा ऑप्शंस आपके पास है नहीं मिडफील्ड में। अगर लेना चाहते हैं आप इधर से मार्टिन्स को ले सकते हैं, बट एक रिस्की पिक होते हैं ग्रैंड सॉरी स्मॉल लीग के लिए। सो मैं स्मॉल लीग में सजेस्ट करूँगा नहीं, बाकी ग्रैंड लीग में आप ले सकते हैं। इधर से इनमान जो एक आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए पिक हो सकते हैं। बाकी आपके पास ज़्यादा ऑप्शन इधर से बचते नहीं है। मिडफील्ड से स्ट्राइकर सेक्शन में आते हैं तो रॉय कृष्णा, अरिदिन संताना और गार्सिया, तीन स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक है। बाकी कोलेको, जैसा मैं बता रहा यासिर और कोलेको दोनों को ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। अगर आप ले सकते हैं तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी जरूर ट्राई करना यासिर को, क्योंकि सेट पीसेस पर आपको इनकी तरफ से गोल देखने को मिल सकता है। बाकी लिस्टन कोलेको को भी। सो, ये थी मेरी टीम। बाकी अच्छा, अगर कुछ इसमें चेंजेस होते हैं तो वो आपको Telegram Channel पर मिल जाएंगे, क्योंकि लाइनअप के बाद कुछ ना कुछ चेंजेस होते हैं, सो इस वजह से। बाकी गिव अवे में ज़रूर पार्टिसिपेट करना।
कल तो कोई आंसर ही नहीं मिला, सो उसका तो कुछ प्राइस पूल है नहीं। बाकी आज जो भी जीतेगा उसको पे कर दिया जाएगा। और ग्रैंड लीग के लिए आपको मैंने टिप्स जो है प्लेयर्स बता ही दिए थे, यासिर को लेको, बाकी स्मॉल लीग के लिए भी आपको ऑप्शंस बता दिए। सो ये थी मेरी टीम। सो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना है और कमेंट करके बताना है कि आपको प्रीव्यू कैसा लगा, और अगर कुछ फीडबैक या सजेशंस है तो वो भी ज़रूर बताना मैं कमेंट सेक्शन में। बाकी अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन को भी ज़रूर दबाना। बाकी all the best for this match guys, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।